Good morning, we are here for class UKG Maths classes. How are you? I hope you will be fine. Today's topic is Top and Bottom. आज हम लोग Top and Bottom के बारे में जानेंगे. Top means होता है, सबसे उपर, यानि कि सबसे हाई पे जो होता है, सबसे उचाई पे जो होता है, वो Top होता है और Bottom का मतलब होता है, जो सबसे नीचे हो, यानि सबसे लो में जो होता है, वो Bottom होता है. यहाँ देखो, मैंने कुछ Number लिखा है, जैसे इसको आप One Number में जो है, वो Back Counting है. 100 से स्टार्ट किया है मैंने और 91 तक लिखा है. तो इस सीरीज में सबसे उपर क्या है 100, यानि वो 100 जो हुआ वो Top पे हुआ और 91 Bottom हुआ, यानि सबसे नीचे 91 और Top पे 100. Two Number में है 1000, 1000, 1000, उसके बाद 900, 800, 700, 600, 500. तो सबसे उपर 1000 जो है वो Top हुआ और 500 Bottom में. Three Number में देखो मैंने क्या लिखा है, यहाँ पे मैंने कुछ Letters यानि Alphabet लिखे हैं, इसमें मैंने A, E, M, X और Z लिखा है. तो A कौन से लेबल पे आया? Top लेबल पे, यानि सबसे हाई पे A है और Z जो है, वो Low पे यानि की नीचे Bottom में है. इसी तरह से यहाँ पे एक पेर बना हुआ है, उसमें एक छोटा सा घर है, उसमें कौन सोया हुआ है? Monkey. तो Monkey कहा है? Top पे, यानि उंचाई पे सोया हुआ है और एक Monkey जो नीचे में है वो Bottom में है. यानि जो सबसे उपर है वो Top हुआ और जो नीचे में है वो Bottom. इसी तरह यहाँ एक देखो, यहाँ पे क्या है? टॉप में क्या है? घोसला है और उसमें कुछ Eggs है, यानि अंडे है और नीचे क्या है? Bottom में मुर्गी. यहाँ भी यहाँ भी आपको दो हेन और कॉक है है ना? तो यहाँ पे एक सीड़ी बनी हुई है, लेडर बना हुआ है, जिस पे एक मुर्गी है, यह टॉप लेवल पे है और सीड़ी की नीचे, लेडर की नीचे मुर्गा है, जो की Bottom में है. यहाँ देखो, यहाँ दो बॉइज है, जो की एक टॉप पे है, यानि की जो विनर वाले स्टेच पे है, वो टॉप पे हुआ, और जो नीचे खड़ा है, वो Bottom में है. यहाँ देखो, एक फ्लैग है, फ्लैग के उपर भी एक मुर्गी है, वो किस लेवल पे हुआ, टॉप पे. और नीचे एक बिल्ली बैठी है, वो किस लेवल पे है, बॉटम में. I hope you understand कि टॉप क्या होता है और बॉटम क्या होता है, जैसे अगर आपके पास वाटर बोतल है.